हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ rina biradar और आप देख रहे हो ghar ka khana। और घर के खाने में आज हम ऐसे पापड़ बनाने जा रहे हैं जो कि आपको ना ही मेहनत करनी पड़ेगी और ना ही आपको इसे बॉईल करना पड़ेगा। तो ये बहुत ही आसान साबूदाना के पापड़ आज हम यहाँ पे बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसके रेसिपी। मैंने सबसे पहले sabudana papad बनाने के लिए गैस के ऊपर स्टीमर चढ़ा रखा है। इसे प्रीहीट होने देते हैं। इसी तरह से आप स्टीमर के बजाय कढ़ाई में भी ये पापड़ आराम से बना सकते हो। कढ़ाई में पानी डाल दीजिए, नीचे ऊपर छलनी रख दीजिएगा और ढककर इसे प्रीहीट होने के लिए छोड़ दीजिएगा। तब तक हम पापड़ की तैयारी कर लेते हैं। रात में मैंने एक कप साबूदाना भिगो के रखा हुआ था। ये अच्छे से अभी तक भीग चुका है। अब इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा नमक। इसमें ज़्यादा नमक ना डालें, नहीं तो ये सूखने के बाद ज़्यादा नमकीन हो जाएंगे और खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। अब मैंने ले लिया है छोटी छोटी डिशेस इस तरह की। अगर आपके पास में किसी भी डिब्बे के लीड्स है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई बात नहीं। अगर इस तरह की प्लेट है तो भी चल जाता है। तो अब मैंने इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया है। इसमें डाल देते हैं थोड़ा थोड़ा साबूदाना। एक चम्मच साबूदाना इसमें डाल देते हैं और इस तरह से हम इसे फैला लेते हैं। एक के ऊपर एक साबूदाना ना आए इसका ध्यान रखें, यानी कि जो इसके छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं वो एक के ऊपर एक ना आए। इसका एक एक दाना अलग अलग हमें करना है और इस तरह से पापड़ का शेप देना है। बस ये बहुत ही सिंपल है और एक पीस मैं आपको बना के दिखा देती हूँ इस तरह से। इसी तरह से मैंने सारे पापड़ बना लिए हैं। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस के ऊपर जो मैंने स्टीमर चढ़ा रखा था वो अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब इसमें रख देते हैं इन प्लेट्स को। इसमें मैंने तीन प्लेट्स चढ़ा रखी है। इसमें अगर आपकी चार प्लेट्स आ जाती है, अगर आपका स्टीमर बड़ा है तो भी आप रख सकते हो। तो अब इसे हम छोड़ देते हैं तीन मिनट के लिए पकने के लिए। अब चलते हैं गैस की तरफ, दूसरे गैस की तरफ। तो यहाँ पे भी कढ़ाई अच्छे से प्री हीट हो चुकी है। इसमें भी मैंने ये तीन प्लेट्स रख दी है। इसे भी ढककर हम पका लेते हैं तीन मिनट के लिए। तीन मिनट हो चुके हैं। अब देख लेते हैं इसे। ये एकदम ट्रांसपेरेंट बन चुका है, इसका मतलब ये अच्छे से पक चुका है। इसे निकाल लेते हैं फटाफट। ये बहुत ही फटाफट बन जाते हैं ये पापड़। इन तीनों प्लेट्स को हम निकाल लेते हैं और इसी में दूसरे प्लेट्स हम रख देते हैं। यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी होगी कि गैस के फ्लेम को आप हाई में ही रखेंगे। हाई फ्लेम पे रखने से इसकी स्टीम होती है ना, वह चारों तरफ फैल जाएगी और आपके पापड़ फटाफट बनेंगे।
तो यहाँ पे दूसरा जो कढ़ाई में हमने बैच रखा हुआ था वो भी ये अच्छे से स्टीम हो चुका है। ये भी पापड़ बहुत अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं। इसे भी हम निकाल लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम इस तरह से निकाल लेते हैं। बहुत इजी जाता है। हमने ऑयल से इसे ग्रीस कर लिया था, इसलिए ये फटाफट निकल जाते हैं और इसे रख देते हैं सूखने के लिए। मैं और एक प्लेट में इसे आपको निकाल के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हो कितने ट्रांसपेरेंट है, एकदम वाइट है। अब धूप में इसे हम डाल देते हैं। दो से तीन दिन तक आराम से हम इसे सुखाएंगे। इसे सूखने के लिए अगर अच्छी धूप है तो सिर्फ दो दिन लग सकते हैं, या अगर आपके पास में थोड़े से धूप कम है तो तीन दिन भी लग सकते हैं। तो ये अच्छे से सूख चुके हैं। आप देख सकते हो कितने ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, बहुत ही वाइट है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये पापड़। तो ये अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं इस पापड़ को। जितने छोटे साइज़ के ये पापड़ होते हैं उससे दुगने साइज़ में ये बनते हैं। आप देख सकते हो कितना बड़े साइज़ में ये बना है, एकदम वाइट है, ट्रांसपेरेंट है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। और एक पापड़ मैं आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। ये तुरंत ही फ्राई होते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। ये फ्राई करने में भी बहुत अच्छे लगते हैं, इन्हें बनाने में भी बहुत अच्छा लगता है। बच्चे भी इसे बनाने में हेल्प कर देते हैं। इतने अच्छे ये पापड़ होते हैं कि खाने में भी बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। तो इसी तरह से आप भी इसे बनाइएगा, एंजॉय करिएगा। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जितना हो सके इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय।